तो आपके से आध मैं बनागी आटे का हलुआ तो मैंने इसके लिए एक कटोरी आटा लिया है जहं काटा नेक कटोरी ये मैंने देशी घी लिया है एक कटोरी यह मैंने एक कटोरी चीनी लिया है यह किसमिस और इलाइची यह मैंने बादाम लिया है तो चले फैन कैसे बनाते हैं आटे का लोग शुरू करते हैं फैन को गरम करेंगे देखे फैन हमारा गरम हो रहा है अब डालोंगे इसमें देशी गी अमड़ा लूंगे बदाम वे इसमें देखें हमारे किसमिस वादाम चिक देखें हैंको निकार देखेंए मने परतुनिए हम मैं इस में डालूंगी आठा को दस मिनाट तक कमदैस पे सेखेंगे देखे मैंने एक कटोरी आठा में एक कटोरी गी डाल दिया है दोसके विसको कमदैस के पकाएंगे जब तक ब्राउन होगा जब तक पकाएंगे हम देखे फ्रेंड हमारा अभी आठा पका नहीं है अभी और पकाएंगे दस मिनेट इसको ब्राउन हो जाएगा जब तक देखे दोस्तों हमारा आठा अच्छे से सिग गया है देखे ब्राउन कलर हो गया है इस पार अब मैं डालूंगे इसमें पानी एक कटोरी आठा था दो कटोरी पानी डालूंगे इसमें से डबल आठा से डबल अब इसको पांच मिनेट ही लाएंगे देखे फ्रेंड हमारा अलवा की तना अच्छे से तयार हुआ है अब मैं इसमें डालूंगे चीनी एक कटोरी आठा दो कटोरी पानी एक कटोरी चीनी अब इसको तीन-चार मिनाट तक पकाएंगे देखे फ्रेंड हम डालेंगे कजु यह बादां किस्मिस लाएंची आप जरूर ट्राइल करेगा आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेर जरूर करिएगा दोस्तों यह लवा मेरी बच्चों को बहुत पसंद है आते वाला देखे दोस्तों कितना अच्छा बनाएए है